चलिए शुरुआत करते हैं आज की न्यूज़पेपर की। सबसे पहली न्यूज़ हम देखने वाले हैं ग्रुप ऑफ सेवन से रिलेटेड एक न्यूज़ आई है। पार्टिकुलरली हम बात करेंगे बिजनेस वाले पेज से। जी सेवन की हिस्ट्री को हम देखते हैं। जी सेवन ओरिजिनली रूप से आप देखोगे तो जी एट से बना है। पहले जी एट हुआ करता था, जी एट से ये जी सेवन में कन्वर्ट हो गया। उन्नीस सौ पचहत्तर में जी एट का गठन किया गया था। एक इनफॉर्मल फोरम का रूप इसको प्रोवाइड किया गया था, एक मंच प्रोवाइड किया गया था। उस मंच में विश्व की जितनी भी जो लीडर इंडस्ट्रियल नेशंस थे, जो कि उद्योगों के मामले में सबसे आगे थे, उनको एक मंच पर लाने के लिए उन्नीस सौ पचहत्तर में जी एट का गठन किया गया था। वहीं यदि हम बात करें इसको कॉन्सेप्ट कहाँ से मिला, तो इस फोरम का जो कॉन्सेप्ट था for the capitalist world's major industrialised countries emerge before the उन्नीस सौ तिहत्तर ऑयल क्राइसिस। उन्नीस सौ तिहत्तर के दौरान जो ऑयल क्राइसिस आया था, इस चीज़ से निपटने के लिए लोगों के मन में कुछ क्वेश्चन आए, कैसे करके हम इससे निजात पा सकते हैं। इसी का आंसर था जी एट ग्रुप। ये आप जो देख रहे हैं सीनियर फाइनेंशियल ऑफिसर्स, जैसे कि U S, U K, West Germany, Japan, France, ठीक है, इनकी जो इनफॉर्मल गैदरिंग हुआ करती थी, इन देशों के senior financial officers, senior financial अधिकारी आपस में इकट्ठा होते थे। उस टाइम में ग्रुप ऑफ फाइव के रूप में कौन कौन आए थे? U S, U K, West Germany, Japan और फ्रांस आए थे। जितने भी इसमें पार्टिसिपेंट रहे उन्होंने एक्सचेंज किया था आइडिया को, पार्टिकुलरली इकोनॉमिक प्रॉब्लम उन्नीस सौ सत्तर के दौरान जो आई थी, जैसे कि फर्स्ट ऑयल क्राइसिस के ऊपर इन्होंने बातचीत किया। इसके साथ साथ में collapse of the system of fixed exchange rate, पहले जो फिक्स्ड एक्सचेंज रेट हुआ करता था वो क्या है, उतना ज़्यादा कारगर सही साबित नहीं हुआ पाया। इस मुद्दे पर भी यहाँ पर चर्चा हुई थी, जिसको ब्रेटन वुड्स कहा जाता है। इसके बाद एग्री हो गए थे इंटरनेशनल इकोनॉमिक पॉलिसी को लेकर के और इनिशियल मेजर्स लाने के लिए सोचे ताकि जो ग्लोबल डाउनटर्न चल रहा है उससे हम निपट सकें। यहाँ पर हम एक्सचेंज रेट की भी बात कर लेते हैं। एक्सचेंज रेट का मतलब क्या है? एक्सचेंज रेट का मतलब है exchange rate is an amount of the domestic currency. मान के चलिए हम रुपया की बात कर रहे हैं तो हमारी डोमेस्टिक करेंसी की क्या हो गई, रुपया हो गई, ठीक है। तो रुपए की वैल्यू डॉलर के मुकाबले कितनी रहेगी, इसको जब तय किया जाता है उसी को हम कहते हैं एक्सचेंज रेट।
एक्सचेंज रेट भी कई प्रकार की रहती है, तो उसी में से हमने जो आगे चर्चा किया था वो किया था फिक्स्ड एक्सचेंज रेट, और अभी हम और भी इसके जो टाइप्स हैं उसको देख लेते हैं। जैसे कि हम बात कर रहे थे न्यूज़ में फिक्स्ड एक्सचेंज रेट की, ठीक है, जिसको पैक्ड एक्सचेंज रेट भी हम बोलते हैं। पैक्ड का मतलब होता है किसी भी चीज़ की वैल्यू को आंकना या फिर अनुमान लगाना। तो इसको हम पैक्ड या फिर लिंक करते हैं किसी और करेंसी या फिर एसेट के साथ में। ज़्यादातर हम गोल्ड के साथ में रुपया की तुलना करेंगे या फिर उसकी वैल्यू आंकेंगे, ठीक है, ताकि इसकी वैल्यू को हम डिराइव कर सकें। इस प्रकार का जो एक्सचेंज रेट मैकेनिज्म होता है वो इंश्योर करता है stability of the exchange rate को by linking it to a stable currency itself, क्योंकि रुपया मान के चल लीजिए उसका प्राइस हमने स्थिर कर दिए हैं। तो जो फिक्स करेंसी सिस्टम होता है ना, रिलेटिवली वेल प्रोटेक्टेड माना जाता है against the rapid fluctuations in the inflation. Inflation आए चाहे मत आए, हमें उससे कोई उसका लेना देना नहीं है, इतना है मतलब इतना है उसकी वैल्यू, ऐसा हम मान के चलते हैं। कुछ कंट्रीज़ हैं जो कि फॉलो करती हैं फिक्स रेट सिस्टम को, जिसमें डेनमार्क, हांगकांग, बहमास और सऊदी अरेबिया आती हैं। एडवांटेज की यदि हम बात करें, एक ऐसा देश जो कि फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम को लाता है वो काफ़ी अट्रैक्टिव माना जाता है फॉरेन इन्वेस्टर को लेकर के, who are lured into investing that country due to stability its offer, क्योंकि उस देश में आपको स्टेबिलिटी देखने को मिलेगी। वहीं यदि हम डिसएडवांटेज की बात करें, इस प्रकार का जो सिस्टम होता है, government of a country has to maintain huge amount of foreign exchange, ठीक है, आपको बहुत बड़ी मात्रा में फॉरेन एक्सचेंज, विदेशी मुद्रा को मेंटेन करके रखना पड़ता है, या फिर गोल्ड रिजर्व होना चाहिए ताकि आप मेंटेन कर सको आपकी वैल्यू को। This system thus proves to be an expensive one. तो इस प्रकार से आप ये देखोगे यहाँ पर ये सिस्टम काफ़ी एक्सपेंसिव समझ में आता है। सेकेंड नंबर पर जो एक्सचेंज रेट होता है वो होता है flexible exchange rate. Flexible exchange rate जिसको फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट सिस्टम भी कहते हैं, ठीक है, ये उन देशों पर लागू होगा जहां पर करेंसी को डिटरमाइन किया जाता है, आपके देश की जो रुपए है उसको डिटरमाइन किया जाता है, उसकी वैल्यू बताई जाती है मार्केट फोर्सेस। मार्केट फोर्स क्या होता है? डिमांड और सप्लाई के हिसाब से आपका जो रुपया है कम या ज़्यादा हो रहा है।
Fixed exchange rate, they do not derive the value from any underlying. Some economists argue that a floating system is more preferable since it absorbs the shocks of the global crisis and automatically adjusts to the arrive at equilibrium. इसमें ये कहा जाता है कि यदि छोटे मोटे जो झटके आ रहे हैं, क्राइसिस आ रहा है, उसको ये सहन कर सकता है, इसलिए इसको ज़्यादा प्रीफर किया जाता है। हमारे देश का जो सेंट्रल बैंक होता है वो इस बात पर इंटरफेयर करता है इकोनॉमिकली एक्सट्रीम सिचुएशन में, such as the recession and blue to stabilize the currency. वहीं यदि हमारे देश में मंदी आ जाती है या फिर एकदम से उछाल आ जाता है, इन्फ्लेशन हाई हो जाता है, तो उस दौरान करेंसी में स्टेबलाइजेशन लाने के लिए सेंट्रल बैंक की तरफ से कुछ इंटरवेंशन किया जाता है। They may buy or sell the sell an amount of the currency to prevent the rates from going higher. ठीक है, इसके लिए सेंट्रल बैंक क्या कर सकता है, वो या तो खरीद सकता है या तो फिर बेच सकता है, ताकि जो प्राइस कम ज़्यादा हो रहा है उसको मैनेज कर सके। आगे जी सेवन की हिस्ट्री को थोड़ा सा कंप्लीट कर लेते हैं। उन्नीस सौ छिहत्तर में कनाडा को इनवाइट किया गया था कि आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। And the first meeting with all G seven nations was hosted by the United State which was held in Puerto Rico in उन्नीस सौ छिहत्तर। उन्नीस सौ छिहत्तर में, ठीक है, प्यूर्टो रिको में होस्ट कौन कराया था? यूनाइटेड नेशंस होस्ट कराया था और कहा था कनाडा को भी आप शामिल हो जाइए। फिर उन्नीस सौ सतहत्तर में United Kingdom which hosted that year summit, जिसका आयोजन यूनाइटेड किंगडम में किया गया था, invited the European Economic Committee, बाद में ये बन गया था ई यू, कि आप जी सेवन समिट को ज्वाइन कर लीजिए। कब से? उन्नीस सौ इक्यासी की बिगनिंग से। It had attended every gathering, फिर हर बार ये अटेंड करता था। उन्नीस सौ संतानवे में रसिया ने ज्वाइन कर लिया था जी सेवन ग्रुप को और ये बन गया था G eight. This was a signal of cooperation between East and West after the Soviet Union's collapse in उन्नीस सौ इक्यानवे। यहाँ पर आप ये देखोगे कि उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत यूनियन जब टूटा, उसके बाद से पहली बार ऐसा लगा कि जो ईस्ट है और वेस्ट है दोनों के बीच में कोऑपरेशन चल रहा है। बाद में रसिया इस ग्रुप से बाहर हो गया दो हज़ार चौदह में, क्योंकि क्रीमिया में इसने क्या कर लिया था, कब्जा कर लिया था। फिर से ये ग्रुप बन गया G seven. There are no formal criteria for membership but participant are highly developed democracies. किसी प्रकार की योग्यता का तो इसमें प्रावधान नहीं किया गया है, लेकिन आप ये समझ लीजिए कि ज़्यादातर जो हाई डेवलपमेंट वाली डेमोक्रेसीज हैं वो इस ग्रुप का हिस्सा है। एनुअल समिट की यदि हम बात करें, ठीक है, तो जी सेवन का जो समिट है वो आयोजित किया जाता है सालाना। Summits are held annually and hosted on a rotation basis by the group's members. आज कनाडा में हुआ है, कल अमेरिका में होगा, फिर यू के में होगा, इस प्रकार से ये रोटेट होते रहता है। The annual G seven summits have over the years developed into a platform for determining the course of multilateral discourse and shaping political response to global challenges. विश्व भर में जो चैलेंजेस आ रहे हैं, ठीक है, उसके लिए पॉलिटिकल रिस्पॉन्सेस को खोजता है। इसके साथ साथ में मल्टीलेटरल जो डिस्कोर्स है उनके ऊपर यहाँ पर चर्चा करी जाती है। इसके बाद हम न्यूज़ को देख लेते हैं। न्यूज़ में क्या बताया जा रहा है? बताया जाता है कि जी सेवन के ग्रुप के जो मेंबर हैं वो एग्री हो गए हैं price cap system for Russian oil. Russia की तरफ से ये जो ऑयल ख़रीदते हैं उसके लिए यहाँ पर प्राइस कैप लगाने की बात करी जा रही है, ठीक है। ऐसा क्यों किया जा रहा है? ऐसा इसलिए किया जा रहा है ताकि रसिया और यूक्रेन के बीच में जो युद्ध चल रहा है तो रसिया के पास रुपयों की कमी हो सके और वो युद्ध को रोक सके। Finance minister from the group of seven, group seven के जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं, ठीक है, जो कि इंडस्ट्रियल पावर मानी जाती है, दो सितंबर को ये प्रतिबद्ध हो गए हैं to put in place a system design to cap Russia's income from oil sales. Oil के माध्यम से, ऑयल की बिक्री से रसिया की जो इनकम हो रही है उसमें हम कैप लगाना चाहते हैं। एक आइडिया है that the nation's leader had promise to explore at their summit in June. एक बात जो यहाँ पर यह कही जाती है, देखिए, अब यदि रसिया चाहता है कि अपनी सर्विस को हमारे देश तक वो प्रोवाइड करे या पहुँचाए, तो ये कब अलाउ करेंगे? यदि रसिया का जो ऑयल है और जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट है, ठीक है, यदि वो कम कीमत पर या या फिर जो प्राइस कैप हम लगाए हैं उस कीमत पर यदि बेचता है तो हम रसिया से ये माल खरीद सकते हैं। अब यदि हम चाहते हैं कि ये और भी ज़्यादा इफ़ेक्टिव रहें तो ये जो प्राइस कैप है ना, have to involve as many as importing countries as possible. ज़्यादा से ज़्यादा देशों को हम अपने प्रभाव में लाएं, उनको भी कहें कि रसिया से अपने ऑयल की कीमत को कम करें। और दूसरी बात यह है, रसिया अपना माल सस्ते दाम में बेचेगा भी, क्योंकि वो और भी बड़ा मार्केट चाहता है अमेरिका और यूरोप के अलावा।
फॉरेन वाले पेज में चलते हैं और देख लेते हैं चाइना के इन्वेस्टमेंट। चाइना इन्वेस्टमेंट कर करना चाहता है सी कुकुम्बर में, ठीक है, सी कुकुम्बर की खेती करना चाहता है श्रीलंका में, और श्रीलंका भी चाहता है कि हमारे देश में बाहर से इन्वेस्टमेंट आए ताकि हमें डॉलर मिल सके और जो इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहा है उससे निजात पाया जा सके। पार्टिकुलरली श्रीलंका का जो एरिया है, यहाँ पर बताया जा रहा है जाफना द्वीप वाला एरिया, उसके आसपास का एरिया, यहाँ पर सी कुकुम्बर की खेती होती है। अब यहाँ के लोग तो उतने ज़्यादा खाते नहीं हैं, तो ये क्या काम करते हैं, सी कुकुम्बर को बाहर के देशों में बेच देते हैं, ठीक है, बाहर के देशों में बेचते हैं और वहाँ से इनको डॉलर मिलता है। इसी इन्वेस्टमेंट को श्रीलंका और भी ज़्यादा इनलार्ज करना चाहता है। पहले उन्होंने कहा था भारत को कि भारत आप आइए और यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करिए, लेकिन भारत की तरफ से जब कोई भी जवाब नहीं आया तो इनका कहना है कि हम क्या थर्ड पार्टी को नहीं इनवाइट कर सकते, क्या हम बाहर के देशों को इनवाइट नहीं कर सकते कि वो लोग इस एरिया में इन्वेस्टमेंट करें और हमारे यहाँ के जो लोग हैं उनको जॉब प्रोवाइड करें। हमने ऐसे कई सारे काम करे हैं, जैसे लोगों को फ्री में सी कुकुम्बर के पौधे अवेलेबल कराए हैं। इसके अलावा हम जो एक्सपोर्ट करे हैं उससे भी हमारी बहुत इनकम हुई है, ऐसा यहाँ पर बताया जा रहा है। लेकिन जो नॉर्थ वाला एरिया है वहाँ जो फिशरमैन रहते हैं, ठीक है, वो देख रहे हैं गवर्नमेंट की तरफ, क्योंकि जो कमर्शियल एक्वाकल्चर है वो एक प्रकार से थ्रेट नज़र आ रही है उनकी आजीविका के लिए। उनको लगता है यदि ये लोग आ जाते हैं तो हमारी जो रोजी रोटी है वो छिन जाएगी। वहाँ के लोगों का क्या कहना है, हम ये रिकॉग्नाइज़ कर रहे हैं, हम ये मान के चल रहे हैं कि हमारे देश में इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है, क्योंकि हमारा जो एरिया है वो वार से अफेक्टेड रहा है, ठीक है। लेकिन ये जो सी कुकुम्बर है, फार्म्स है, ये मेनली एक्सपोर्ट के लिए है। सी कुकुम्बर की जो खेती हो रही है वो उसको तो आप एक्सपोर्ट कर दे रहे हैं। They will only bring more harm than benefit. लेकिन इससे आप ये देखोगे बेनिफिट की तुलना में आपको नुकसान ज़्यादा हो रहा। For those of us living here, हम हम लोग यहाँ रह रहे हैं, यहाँ पर लड़ाई झगड़ा हुआ था पहले बहुत ज़्यादा, वार अफेक्टेड एरिया है, तो यहाँ पर लाभ की जगह नुकसान ही होने वाला है, ऐसा कहना है अन्नालिंगम अन्नारसा का। ये प्रेसिडेंट हैं जाफना फिशरीज फेडरेशन के।
अब इसके बाद यदि हम बात करें स्मॉल स्केल वाले जो फिशरमैन होते हैं वो देख रहे हैं गवर्नमेंट की तरफ में, क्योंकि रिसेंट यहाँ पर पुश मिला है किसको, एक्वाकल्चर को, as the latest blow to their livelihood, ताकि इनकी जो लाइवलीहुड हो ना उसमें कुछ ब्लो आ सके। ऑलरेडी प्रिकारियस है due to the relentless bottle trawling by the Indian fisherman, लेकिन इनकी आजीविका आज भी अनिश्चित ही मानी जा रही है क्योंकि इंडियन फिशरमैन यहाँ तक पहुँच जाते हैं। ठीक है, कई सालों से ये लोग आते हैं, इनके संसाधन को आरोप लगाया जा रहा है कि नष्ट कर देते हैं। इसके साथ साथ में जो केरोसिन का प्राइस है पिछले कुछ महीनों में आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा हाई होते जा रहा है। तो फिर ये जिस बोट का इस्तेमाल करके इधर से उधर जाते हैं संसाधनों के लिए, वो बहुत महंगा पड़ते जा रहा है। दो हज़ार इक्कीस में श्रीलंका ने एक्सपोर्ट किया था तीन सौ छत्तीस टन ऑफ सी कुकुम्बर, किसको, चाइना, सिंगापुर और हांगकांग को। ये बात पता चली है वहाँ के लोकल मीडिया रिपोर्टर से। ठीक है, डिस्पेरेट मतलब निराश। To find dollars to stabilize its battered economy, the Sri Lankan government appears to have identified potential for both foreign investment and export in breeding and selling sausage shaped marine animal. ठीक है, एक मैरीन एनिमल है, इसकी भी, भी वो ब्रीडिंग कराना चाहता है, इसको वो एक्सपोर्ट कराना चाहता है। ठीक है, considered a delicacy in China and South East Asia, क्योंकि इसकी जो डिमांड है ना चाइना और साउथ ईस्ट एशिया में काफ़ी ज़्यादा है। इसके बाद वाली न्यूज़ हम देखने वाले हैं एग्रीकल्चर से रिलेटेड ये न्यूज़ आई है। भारत की यदि हम एग्रीकल्चर सेक्टर की बात करें तो भारत का जितना भी एरिया है लैंड वाइज यदि हम बात करें, ज़मीन का जितना भी एरिया है उसके इक्यावन परसेंट हिस्से पर कृषि की जाती है, चार परसेंट एरिया पर चारागाह है और लगभग इक्कीस परसेंट भूमि पर वन और चौबीस परसेंट भूमि बंजर है, मतलब बिना उपयोग वाली है। एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो नियम कानून हैं वो राज्य सरकार लेकर के आती हैं। इसका उल्लेख किया गया संविधान की सातवीं अनुसूची के प्रविष्टि चौदह में। चावल की खेती की यदि हम बात करें तो विश्व में सबसे ज़्यादा चावल का उत्पादन चीन के द्वारा किया जाता है। इसके बाद सेकंड नंबर पर भारत आता है। और वहीं यदि हम गेहूं की बात करें तो जितनी भी कृषि योग्य भूमि है भारत की, उसके पंद्रह परसेंट हिस्से पर गेहूं की खेती की जाती है। न्यूज़ की बात करें तो न्यूज़ में बताया जाता है हमारे देश में पैडी का जो कल्टीवेशन है उसमें डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। लगभग पाँच दशमलव छः दो परसेंट की गिरावट आई है धान की बुआई में, धान की फसल में यदि हम दो हज़ार इक्कीस से तुलना करें तो।
पैडी की जो बुआई है उसमें गिरावट का ट्रेंड कंटिन्यू है। हालांकि यदि हम देख लें मानसून मानसून का जो सीज़न रहा है नॉर्थ इंडिया में काफ़ी लंबा रहा है, ठीक है, इसके बावजूद भी धान की बुआई में कमी आई है। ये जो हम डाटा देख रहे हैं ये डाटा है यूनियन एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री का, जो कि फ्राइडे के दिन रिलीज़ कर किया गया था। टोटल देखें कितने हेक्टेयर की गिरावट आई है, तो पैडी कल्टीवेशन बाईस दशमलव नौ लाख हेक्टेयर की गिरावट आई है, मतलब पाँच दशमलव छः दो परसेंट दो हज़ार इक्कीस से यदि हम कंपेयर करें तो। धान के अलावा भी अन्य फसलों के बारे में बताया जाता है, जैसे कि तुअर या फिर अरहर की दाल, ठीक है। यहाँ पर भी हमें मार्जिनली कुछ कुछ गिरावट देखने को मिली है। चौवालीस दशमलव आठ छः लाख हेक्टेयर में ही बुआई करी गई है। यदि पिछले साल की तुलना करें तो पहले था सैंतालीस दशमलव पाँच छः लाख, और जब इसकी खेती ही में कमी आएगी तो जाहिर सी बात है तुअर और अरहर का जो रेट है वो बढ़ने ही वाला है। वहीं यदि ऑयल सीड्स की बात कर लें तो बताया जा रहा है एक सौ अट्ठासी दशमलव पाँच लाख हेक्टेयर में इसकी खेती हुई है। पिछले साल यदि देखें तो एक सौ नवासी दशमलव छः छः लाख हेक्टेयर में खेती करी गई थी। वहीं हम बात कर लें शुगर केन की, तो शुगर केन का जो कल्टीवेशन है वो रहा था पचपन दशमलव छः पाँच लाख हेक्टेयर में। हल हल्का सा इसमें वृद्धि देखने को मिली है। चौवन दशमलव सात लाख हेक्टेयर दो हज़ार इक्कीस में इसकी खेती हुई थी। इसके बाद वाली न्यूज़ हम देखने वाले हैं फ्रंट पेज से। फ्रंट पेज में एक I N S Vikrant से रिलेटेड न्यूज़ आई है। पहला <clears throat> ऐसा विमान है, जहाज़ है जिसको भारत ने खुद से डिज़ाइन किया है और डेवलप किया है। कीमत की यदि हम बात करें तो इसका एस्टिमेशन लगाया जा रहा है बीस हज़ार करोड़ का। फरवरी दो हज़ार नौ में इसकी कील फाउंडेशन करी गई थी, पहली बार इसका काम चालू किया गया था। फिर इसके बाद अगस्त दो हज़ार तेरह में इस शिप की लॉन्चिंग करी गई थी पहली बार वाटर में। फिर नवंबर दो हज़ार बीस में इसका बेसिन का ट्रायल कंप्लीट किया गया था। और वहीं यदि हम बात करें जुलाई दो हज़ार बाईस में फिर समुद्र में इसका ट्रायल कंप्लीट किया गया था, पांच फेज़ में, अलग अलग फेज़ में इसका ट्रायल चल रहा था। फिर जुलाई दो हज़ार बाईस में क्या हुआ, इसकी डिलीवरी हुई, मतलब नेवी के द्वारा इसको एक्सेप्टेंस प्रोवाइड की गई। फिर सितंबर दो हज़ार बाईस में I N S को नेवी में कमीशन कर लिया गया है, मतलब इसको हमने शामिल कर लिए हैं। कैपेसिटी की यदि हम बात करें तो सोलह सौ क्रू की कैपेसिटी इसकी बताई गई है और कंपार्टमेंट इसमें तेईस सौ बनाए गए हैं। मैक्सिमम स्पीड है अट्ठाईस नॉट की।
इसके बाद फ्रंट वाले पेज में एक और न्यूज़ आई है तीस्ता सीतलवाड़ से संबंधित, ठीक है। तो गुजरात में जो दंगे हुए थे दो हज़ार दो में, उसी केस के चक्कर में तीस्ता सीतलवाड़ को गिरफ्तार किया गया था, ठीक है। बताया जा रहा है गुजरात की गवर्नमेंट और वहाँ का जो हाई कोर्ट है ना वो अलाउ नहीं कर रहा था, उनको जमानत देने से मना कर रहा था। लेकिन फिर जब केस गया सुप्रीम कोर्ट तो सुप्रीम कोर्ट ने तीस्ता सीतलवाड़ को अंतरिम जमानत दे दी है, ऐसा न्यूज़ में बताया जाता है।